गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम क्लास ट्वेल्थ मैथ्स के एक्सरसाइज 3.4 का कंसेप्ट देखेंगे। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज है। इस एक्सरसाइज से एक क्वेश्चन सिक्स मार्क्स का बोर्ड परीक्षा के अंदर आवश्यक रूप से बनता है। इसलिए आप इस क्वेश्चन को, इस कंसेप्ट को ध्यान से समझें कि ये कंसेप्ट है क्या। इस कंसेप्ट के अंदर आपसे पूछा जाता है elementary operation of matrix, कि आपको मैट्रिक्स के ऊपर elementary operation लगाने होते हैं और प्रारंभिक संक्रियाओं के आधार पर ही आप लोगों को इसमें ए इनवर्स फाइंड करने के लिए कहा जाता है। उससे पहले आप लोगों को थोड़ा सा मैं समझा दूँ कि ये जो प्रारंभिक जो संक्रियाएँ होती हैं, जैसे आप लोगों की बेसिक मैथमेटिक्स की जो प्रॉपर्टीज होती है, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, सब्सट्रैक्शन, ठीक इसी तरीके से आपके मैट्रिक्स के अंदर भी होगी। तो आप मैट्रिक्स के अंदर किस तरीके से प्रारंभिक संक्रिया लगाएँगे, इसके लिए आप थोड़ा सा ध्यान से समझिए। वैसे तो छह प्रकार से आप लोग इसके अंदर लगा सकते हैं, लेकिन आप इंटर के अंदर आप ये तीन प्रारंभिक संक्रियाओं के आधार पर ही अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर जाएँगे। इसमें जो सबसे पहली प्रॉपर्टी है वो ये है कि आप देख रहे होंगे, मैंने नोट की हुई है कि किन्हीं दो पंक्ति या स्तंभों का परस्पर विनिमय, किन्हीं दो पंक्तियों या स्तंभों का परस्पर विनिमय करके आपको सुटेबल लग रहा है कि आर वन की जगह पर are to होना चाहिए या are to की जगह पर आर वन होना चाहिए, तो आप पहली प्रॉपर्टी को आव्यूह में डायरेक्ट चेंज कर सकते हैं। जैसे रो फर्स्ट को आप रो थर्ड में चेंज कर सकते हैं या आर थर्ड को आप आर वन में चेंज कर सकते हैं। इस प्रॉपर्टी का मीनिंग ये है। इसका एक मीनिंग ये भी, आप कॉलम वाइज लगाना चाहते हैं तो आप कॉलम दो को कॉलम एक की जगह पे लाना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं कि सी टू का इंटरचेंज आपने सी वन में कर दिया। कहने का मतलब ये है कि आप किसी भी आव्यूह में अगर उसकी रो में या उसके कॉलमों में इंटरचेंज कर दें तो आव्यूह के मान में कोई परिवर्तन नहीं आता है। आप आर वन को are to की जगह लिख सकते हैं, are to को आर वन की जगह लिख सकते हैं। और इसको लिखने का जो पैटर्न है कि आर आई को इंटरचेंज किया आर जे में, मतलब आर वन को आर थ्री की जगह पे लिखा और आर थ्री को आर वन की जगह पे लिखा। जैसा मैं यहाँ पर आपको समझाना चाहूँगा कि जैसे A B C D E F, अब ये आपकी आर वन हो गई और ये आपकी are to हो गई। आपको लग रहा है कि क्वेश्चन के हिसाब से ये are to ऊपर होना चाहिए था, आर वन नीचे होना चाहिए, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं कि पहले डी ई एफ और फिर ए बी सी, इस तरीके से। यहाँ पर किया क्या आपने, आपने आर वन जो रो थी इसको इंटरचेंज कर दिया are to में, तो इससे आव्यूह में कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो आप ये सबसे बेसिक प्रॉपर्टी है मैट्रिक्स की। आप किसी भी आव्यूह में जो सुटेबल आपको लगे, अगर आर वन की जगह पे are to और are to की जगह पे आर वन लाना चाहते हैं या आर थ्री की जगह पे इंटरचेंज करना चाहते हैं, तो आप इस तरीके से ऑपरेशन लिख के कि आर जिस पंक्ति में आप चेंज कर रहे हैं आर वाले में आप चेंज कर सकते। कॉलम में भी ये प्रक्रिया है, आप रो वाइज चलिए या कॉलम वाइज चलिए, इसलिए दोनों लिखे हैं पंक्ति या स्तंभों में।
इसके बाद दूसरा जो इसमें elementary operation है, वो elementary operation क्या है कि किसी पंक्ति या स्तंभ में, किसी पंक्ति या स्तंभ में किसी शून्येतर संख्या से गुणा करके। अब आपको शून्येतर संख्या मतलब non zero number, non zero number से आप किसी भी पंक्ति में मल्टीप्लाई कर सकते हैं, उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता। माना आपको लगता है कि आर वन में आपको मल्टीप्लाई करनी है करनी है फाइव की, आपका काम बन जाएगा, तो आप पाँच की मल्टीप्लाई कर दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। या आपको लगता है कि आर वन जो रो है, यदि इसमें मैं वन बाय फाइव की मल्टीप्लाई कर देता और मेरा काम आसान हो जाता है, तो आप ये भी कर सकते हैं, इससे भी आपको कोई प्रॉब्लम आती नहीं है आपके आव्यूह में। तो आप किसी भी पंक्ति या किसी भी स्तंभ में किसी भी नॉन जीरो नंबर से, शून्येतर संख्या का मतलब नॉन जीरो नंबर हो, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, आप मल्टीप्लाई करके अपने अनुकूल उसे बना सकते हैं। जब हम इसको क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो और अच्छे से सॉल्व कर पाएँगे। तो ये एक दो दूसरी प्रॉपर्टी ये आप लोग अपने इंटरबेस के लिए समझिए कि आप किसी भी पंक्ति या स्तंभ में किसी भी नॉन जीरो नंबर की, नॉन जीरो होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए, नेगेटिव हो पॉजिटिव हो, आप मल्टीप्लाई करके उसके अपने अनुसार बना सकते हैं। तीसरी प्रॉपर्टी जो सबसे महत्वपूर्ण है, यही सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। इस प्रॉपर्टी में ध्यान रखना कि किसी पंक्ति या स्तंभ में किसी दूसरी पंक्ति में, किसी पंक्ति या स्तंभ में, पंक्ति में लगा रहे हो तो पंक्ति या स्तंभ में लगा रहे हो, किसी दूसरी पंक्ति में किसी अचर से मल्टीप्लाई करके, किसी अचर राशि से गुणा करके उसमें जोड़ा या घटाया जा सकता है। माना कि मैं ऑपरेशन लगा रहा हूँ रो फर्स्ट में आर वन में, और मैंने क्या किया, इस तरीके से किया कि आर वन माइनस कर दिया two R two, R one minus कर दिया टू are to. मैं क्या किया मैंने, are to के साथ दो का मल्टीप्लाई किया और आर वन में से घटा दिया। Are to से मल्टीप्लाई की, are to में दो का मल्टीप्लाई किया और आर वन से घटा दिया ताकि आप लोगों का इस, ये बन सके। क्वेश्चन जब करेंगे तो और अच्छे से समझ में आएगा। ये क्वेश्चन के हिसाब से आप लोग चूज करते हैं कि मुझे कौन सी प्रॉपर्टी लगानी है। यहाँ पर मैं तुम लोगों को एक अपनी तरफ से एक बात समझाना चाह रहा हूँ, ऐसा कुछ है नहीं, लेकिन मैं आपको ध्यान रखना है यहाँ पर मेरी बात कि जब भी आप किसी भी रो या किसी पंक्ति में ऑपरेशन लगाएँ तो याद रखना कि हमेशा उसी पंक्ति में से घटाना या जोड़ना है जिसमें आप चेंज करना चाहते हो। जिस पंक्ति पर आप ऑपरेशन लगाना चाहते हो उसी में जोड़ना और उसी में घटाना, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना तो क्वेश्चन गलत होने की संभावनाएँ आपकी कम हो जाएँगी। इसके बाद ये तीन elementary operation इंटरचेंज करके किसी नॉन जीरो नंबर से मल्टीप्लाई करके या किसी भी रो में किसी दूसरी रो में कुछ मल्टीप्लाई करके जोड़ या घटा, आप यहाँ पर जोड़ भी सकते थे, जैसी डिमांड होगी वो हम क्वेश्चन के अंदर देखेंगे। ठीक, तो ये तीन प्रॉपर्टी आप लोग अच्छे से समझ लो।
इसके बाद आपके पास एक मैट्रिक्स का टाइप ऑफ मैट्रिक्स का एक और टाइप आपके सामने आएगा, जिसे कहेंगे आप इन्वर्सिबल मैट्रिक्स। इन्वर्सिबल मैट्रिक्स का मतलब हो गया व्युत्क्रमणीय आव्यूह। अभी व्युत्क्रमणीय आव्यूह क्या होगा कि यदि ए कोई वर्ग आव्यूह है तथा दूसरा वर्ग आव्यूह का अस्तित्व इस प्रकार से है, यदि आपके पास कोई मैट्रिक्स है ए और एक दूसरी मैट्रिक्स बी का अस्तित्व इस प्रकार से है, एक दूसरे आव्यूह बी का अस्तित्व इस प्रकार से है कि आप ए और बी का मल्टीप्लाई कर दें, ध्यान रखना ए और बी का मल्टीप्लाई कर दें तो वो आइडेंटिटी बन जाए। जैसे ही आपने ए और बी का मल्टीप्लाई किया तो आइडेंटिटी बन गया, या आपने बी और ए का मल्टीप्लाई किया वो भी आइडेंटिटी बन गया। इसलिए आप इसको डायरेक्ट ऐसे भी लिख सकते हैं कि A B is equal to B A equal to I. अगर इस तरीके की इस कंडीशन को सेटिस्फाई करता है तो आव्यूह ए आपका व्युत्क्रमणीय आव्यूह कहलाता है। यदि आपने दो आव्यूह का मल्टीप्लाई किया और आपको आइडेंटिटी मिल गया तो कहेंगे कि ए एक व्युत्क्रमणीय आव्यूह है तथा इसे ए इनवर्स से व्यक्त करेंगे और आव्यूह बी को ए का व्युत्क्रमणीय आव्यूह कहेंगे। तो इन्वर्सिबल मैट्रिक्स को आप समझिए कि यदि ए कोई आव्यूह है और एक आपने दूसरा आव्यूह बी लिया, उन दोनों आव्यूह का आपने मल्टीप्लाई किया तो आपको आइडेंटिटी मिला, यूनिट मैट्रिक्स मिली, तो ए एक व्युत्क्रमणीय आव्यूह कहलाता है और बी उसका इनवर्स कहलाता है। आव्यूह बी ए का क्या कहलाता है? इनवर्स कहलाता है। इसे ए इनवर्स से डिनोट करते हैं, ए इनवर्स से डिनोट करते हैं। इसके लिए आप लोग थ्योरम नंबर थ्री और एक्सरसाइज का जो एग्जाम्पल नंबर 24 है इसको सॉल्व करो, आप लोगों को और अच्छे से समझ में आ जाएगा। Thank you.